हाई फ्रेंज अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं यह वीडियो एक कालपनिक खबर पर आधारित है इसका मकसद केवल हासिव यंग्य स्वस्थ मनुरंजन और राजनीते कटाक्ष करना है किसी की मान्हानी करना नहीं राहुल ने मोदी जी को दिया चालेंज कहा पहले आप सब्सक्राइब करना को पार्टी अध्यक्ष बना कर दिखाईए उनके इस चालेंज को राहुल गांधी ने फेस वाल्यू पर लेने का फैसला किया है राहुल गांधी ने भी मोदी जी को चालेंज देते हुए कहा है कि पहले आप अमित्षा को हटा कर शत्रगुन सिन्हा को पार्टी अध्यक्ष बना कर दिखाईए तब मैं मानूंगा कि बीजेपी में सच में लोगतंतर है मद्यप्रदेश में एक राली को संबोधिक करते हुए राहुल ने कहा कि कब से शत्रगुन जी इशारा कर रहे है कि मुझे कोई बड़ा पत दो फिर भी आप उनकी बातों को नजर अंदास कर रहे हैं चलिए मैं आपको एक चालेंज देता हूँ दम है तो पहले शत्रु जी को पार्टी अध्यक्ष बना कर दिखाईए राहुल गांदी के इस पलेटवार से बीजेपी में खलबली मच गई है लगबग 200 संसदों ने धमकी दी है कि अगर बिहारी बाबु को अध्यक्ष बनाया गया तो वो पार्टी छोड़ देंगे वही शत्रुगिन सिना खुशी से फुले नहीं समा रहे है खुशी के मारे अध्यक्ष बनने की रिहरसल भी शुरू कर दी है उधर अमित्षा भी मोदी जी के बयान से चिंतित नजर आ रहे हैं उन्होंने मोदी जी को चुपके से फोन करके रिक्वेस्ट किया क्या मोदी जी मेरी नौकरी क्यो खा रहे हो इतने सारे चुनाब जित्वा कर दे दिया और क्या चाहिए आपको ऐसे बयान मत दीजे वही पत्रकारों ने जब राहूल गांदी से पूछा कि आप शत्रुगन सिन्हा की मदद क्यों कर रहे हैं तो उन्होंने सिफ इतना कहा कि शत्रु का शत्रु मित्र होता है